तो फाइनले दोस्तों आप सभी को फिर से बहुत-बहुत स्वागत है आपके ही अपने यूट्यूब चैनल मोनू यूट्यूबर में दोस्तों आज की इस वीडियो में आपके साथ डिसकस करने वले हैं कि गाइस गुजरात वोमेंस और साथ में आरसे भी होमेंस के बीच जो डबलू पियल का सिक्स मुकावला नम्मर खिलाज जाएगा उसके भी चर्चा करेंगे तो आप लोग जो वीडियो को पूरा दियान पूरवक देखते रहा ना फिर से इस वीडियो में एक-एक पिलियर वाइस एनलेसिस करेंगे कि कौन-कौन सा पिलियर सामारे लिए इनपोर्टैन टिपिक होने बला किस पिलियर को स्मॉन लिख की टीम में च्राइ करना है पूरा बारीकी से A to Z जनकारी आपके सास्सेयर करेंगे तो गाईज इसलिए आपको कहता हूँ यह दि आप भी चाहतो फेंटेसी में एक बैतरीन प्लेंग लेवन टीम का सलेक्शन करना सही तरीका से कैप्टन और साथ में वायस कैप्टन का सलेक्शन करना तो आप बिलकुल सही जगवा पर आये हो और आप बिलकुल सही वीडियो को देख रहे हो इस वीडियो को देखने के बाद गाईज यहाँ पर से आप पुद का एक बैतरीन प्लेंग लेवन टीम का सलेक्शन कर सकते हो सही तरीका से आप भी यहाँ पर से कैप्टन और साथ में वायस कैप्टन का सलेक्शन करके यहाँ पर से किसी को भी बड़े असानी तरीका से हडा करके आप भी एक बड़े एमांट को बिलिंग कर सकते हो तो सभी भाई पैसा जीतने के लिए आए तो यह वीडियो को पूरा ध्यान पुरवक देखेंगे ताकि जब भी मैं कोई नेक्स टाइम वीडियो अपलोड करूँगा तो गाइस वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक के जाएगा तो WPL का मुकाबला नमर 6 तो हो जाएगा गाइस यहाँ पर से 8 मार्च को यह मुकाबला खिला जाएगा इसका टाइमिंग जो रहेगा साम 7 बज करके 30 मिलत में गुजरात मोमेंस और साथ में गाइस RCB मोमेंस के बीच आपको मुकाबला जोगा लाइव देखने को मिलेगा यह मुकाबला खिला जाएगा वेवर्ण एस्टेडियाम मुंबई में खिला जाएगा और साथ में अभी तक के आपने हमारे टेली ग्राम चानल को भी नहीं जोईन किया है तो गाइस टेली ग्राम चानल को जोईन कर देना टेली ग्राम चानल का लिंक का आपर मिलेगा इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रेप्सन बॉक्स में और वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में टॉप पर पिन कर दिया हूँ जहां से आप बड़े असानी तरीका से जहुआ टेली ग्राम चैनल को जौइन कर सकते हो गाइस आपको बता देता हूँ कि टेली ग्राम चैनल पर 22,000 से अधीक लोगों ने जौइन करके रखा और जिस जिसने अभी तक के जौइन करके रखा है समी ने यहाँ पर से जबरदस्त बिनिंग कर रहा है तो यहाँ पर से आपको बता देता हूँ अभी तक के आपने वार चैनल को नहीं जौइन कर देना है क्योंकि guys मैं वहाँ पर से final pitch report और final team आपको जो देखने की मिलता जो मैं team लगाता हूँ same way team बिल्कुल free में आपको telegram channel पर provide किया जाता है यहाँ पर से आपको कोई भी charge नहीं लिया जाता है आपसे कोई भी पैसा नहीं लिया जाता है तो सिर्फ आपको क्या करना है real telegram channel को join करना है तो real telegram channel join करने के लिए कभी भी join करो तो इसका link मैंने आपको बता दे यहाँ वीडियो की description box में और वीडियो को comment box में टॉप पर pin कर दिया हूँ जहां से आप बड़े असानी तरीका से telegram channel को join कर सकते हो और यहाँ पर से आपको बता देता हूँ telegram channel पर guys मालो यह मुकाबला आपको live देखने को मिलेगा साम 7 बज़ करके 30 मिनट में तुमें अपने telegram channel पर मालो टॉस हो जाता है 7 बज़ करके 2 मिनट में तो मैं अपने टेली ग्राम चानल पर जो टीम को प्रोवाइट करा देता हूँ, साथ बज़ करके चार मिनट में बिलकुल फिरी में टेली ग्राम चानल पर टीम देखने को मिलेगा, तो इसलिए बोते इसका लिंक वीडियो की डिस्क्रेप्शन बॉक्स में और वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में टॉप पर पिन कर दिया हूँ, जहां से आप भी बड़े असानी तरिका से टेली ग्राम चानल को जोईन कर सकते हूँ, तो गाज सबसे फिलिए यह जो मुकाबला खिला जाएगा, वेवर्न एस्टेडिया मुंबई में आपर से यह मुकाबला को खिला जाएगा, थोड़ा पीच देखते, इस स्पीच पर बैटिंग को मदद मिलता या बॉलर्स को मदद मिलता, तो वेवर्न उपर T20 का गाज देखते, तो वारा मुकाबला खिला जाएगा T20 वोमेंस का, बैटिंग फर्स्ट करने वाले ने 6 मैच को बिनिग किया, बैटिंग सेकेंड करने वाले ने 6 मैच को बिनिग किया, scoring pattern की वो नज़र डालते हैं तो guys 153 बड़ बना है वही देखते हैं 150 से लेकर के यहाँ पर से 179 तो guys 152 बड़ बना है और साथ में 170 से लेकर के 189 देखते हैं तो यह 3 बार यहाँ पर से 189 बार बना है और थोड़ा यहाँ पर से नज़र डालते हैं से होने बदा तो सबसे पहले आपको एवरेज स्कोर 150 से लेकर के 170 देखी नेक पिलेगा इस पीच पर हायस्ट एसकोर जो हुआ और साथ में MI होमेंस के बीच खिला गया था जिसमें RCB होमेंस ने 18.4 आवर में 10 विकेट को करके 1 सब पच्पन डन मनाया था वही देखते हैं यापर से तो मुंबाई होमेंस ने गाईस एक विकेट को करके 14.2 गेंद में यह मैच को बिन कर चुका था अब आते हैं यापर से फास्ट में फेसर्स बॉलर्स को जो विकेट मिलता हुआ दो विकेट निकालता एस्पिनर्स बॉलर्स को देखते तो गाईस फास्ट इनिंग में 7 विकेट निकाला सेकेंड में 0 विकेट निकाला एस्पिनर्स बॉलर्स एक विकेट निकाला फिर देखते 20 दिसम्बर 2022 को इ Spinners Ballers को 2 Wicket मिला है और वहीं देखते हैं DC Women और साथ में RCB Women के बीच मुकाबला करा गया था है जिसे में DC Women ने 2 Wicket को करके कितना रन मनाया था 223 रन मनाया था 20 अबर में और साथ में आपर से 20 अबर में RCB Women ने आठ विकेट को करके 163 रन मनाया था फर्स्ट में देखते हैं तो पेसर्स बॉलर्स को 2 Wicket Spinners Ballers 0 Wicket निकाल करकी गया सक्यान इंडिंग के एगंस 6 Wicket मिला पेसर्स बॉलर्स को जो हुआ विकेट मिलता चार विकेट मिला तो देखो कहीं न कहीं आपको मिल देता इस स्पेस पर जो काफी ज़्यादा विकेट मिलने के संभावना होता हुआ पेसर्स बॉलर्स बड़े असानी तरीका से विकेट को जो हुआ निकाल करके ले जाता बट यहां पर से अब देखते हैं पॉसीवल 11 गुजरा जैंट का किस प्रकार रहने वाला है सबसे पहले आपको दिखा देता हुआ एस में गाना हो गई राइट हैंड वाट इस्टाल है वही देखते हैं तो Sophia RHB राइट हेंडर इनका बैटिंग इस्टाल है एलवी लेक ब्रेक बॉलिंग करते हैं जो टॉप ओर्डर का राने वाली है यापर से उसके बाद यहां पर से अनावेल सदर लैंप ट्रियम इंसलेंग फिर देखते हैं तो आपको फश्क से आसे कुछ इडर्व यहां रहने बाले घुजरात है उसका उष्का वालाइच बाद हैं लथा हुए राइट हैंडर बैटिंग करते हैं वही देखते हैं आपर से तो गयाज लोवर आउडर तो सबसे पहले आप देख सकते हो आपको गुजरा तो मैं इसकी तरब से नजर आता हुगा गयाज सनेहा राना हो गई जो कैप्टन रहने वाली है और लॉंडर सेगंस स आते हैं कैप्टन रने में बालिंग भी कर सकते हैं और साथ में बैटिंग भी कर सकते हैं फिर आपर से कीम ग्रेथ हो गई राइट हैंड बैटिंग उसके बाद इनका बालिंग एस्टाल जो गई राइट आनम फास्ट बालिंग करते हैं मांसी जोसी हो गई राइट आनम फ मेरे बाई टेलिग्राम चैनल को जॉइन कर देना अब देखते एक एक पिलियर्स का एस्टेट किस परकार से रहा सबसे पहले गुजरायाइट का तो आप लोग यहां पर से वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करना क्योंकि अब आपको पिलियर्वाइज एनलेस्स करेंगे कौन करायानि यह पर से ओमेंस का मैंस देखे तो गयाश देख सेक्ट दो मैंस खेलिए दो मैंस खेल करके 26 अब बनाए और देखते तो गाश 13 के से यह रन बनाती है आप लोगो पूरा A to 0 जनकारी सेर करते हैं तो आप लोग वीडियो को पूरा दियान प्रूबक देखते हैं रहना A to A में कोई रेकॉर्ड नहीं बैनु पर एक भी मैंच नहीं के लिए रिसेंट प्रूफिमेंस देखते हैं तो 24 रन दो रन फिर यहां पर से लेको 20 रन और साथ में यहां पर से देखो तो 15 रन बनाएए पिलियर्स वाई हो देखो क्योंकि आपको बता देता गुजरात ओमेंस की तरफ से आपको फास डाउन वैटिंग करते हुए नजड़ आएगी तो इस कंडिशन में यह जो पिलियर्स होने वाली है खास करके जील के लिए काफी ज़्यादा इंपोटेंट पिलियर्स होने व WPL का गाइस एक मैच खेल करके तेरा रन बनाई है और एवरेज देखते हो तो तेरा का एवरेज रहा है टो एड में कोई रेकॉर्ड नहीं वैनू पर कोई रेकॉर्ड नहीं रिसेंट प्रफ्रमेंस तेरा रन फिर देखो 28 रन दो रन दस रन चार रन जील में ठ्राई कर सक तो इसके एवरेज से रन बनाती है वैनू पर दो मैच खेल करके 24 रन बनाई रिसेंट प्रफ्रमेंस देखते है तो 46 रन फिर 0 रन 46 रन 13 रन बनाई है तो इसमाल लिक एगांस प्लस ग्रैंड लिक एगांस दोनों में ठ्राई कर सकते हो इसमाल लिक प्लस ग्रैंड लिक दोनों में बेश च्वास में इसे आप अपनी टीम का चाहतो कैप्टन या वाइस कैप्टन का सेलेक्शन कर सकते हो देखो जील के अनाविल सदर लेंड देखते हैं अनाविल सदर लेंड राइट एंडर बेटर आने वाले राइट आर्म फास्ट मेरियम इनका बॉनिंग इस्टाल है दो मैच के लिए दो मैच खेल करके गाइट चौदर रण मराई विकेट एक निकाली है टू एड में कोई रेकॉड नहीं द्रॉप करके भी जा सकते हैं फिर आती है यहां पर से गांड नेर देखते हैं तो गाइज राइट एंडर बेटर राने वाले है राइट आर्म उप्डेक इनका बॉनिंग इस्टाल है दो मैच के लिए डबलू पेर का पचीस रन बनाई एक विकेट निकाली है एक आप चागे दख़ा गया तो देखो एक उन पर काफी अच्छा कासा रिकॉलरण कर सकते हैं तो यह जय से आती है सूसमा बना मा राइट हेंडर बैटर रहने वाली है और देखते हैं तो एक मैच के लिए नो रण बनाए एबरिज नो करा है एट वेड़ में कोई रेकॉर्ड नहीं बैन वाली है दो मैच के लिए पचास रन बनाए डविप्यल का दो मैच करकर करके पचास रन बनाई है टूरी में कोई रेकॉर्ड नहीं बैन उपर एक भी मैस नहीं के लिए 21 रन 29 रन अबाद पिर देखो 29 रन अबाद चार रन जीरो रन फिर दस रन एस मॉल लिक एगांस प्लस ग्रेंड लिक एगांस दोने में चराई कर सकते हो वेच वाइस में कैप्टन या वाइस केप्टन का भी सेलेक्शन कर सकते हो फिर यहां पर से आती है इसने रन राइट हैंकर बैटर रहने माले है राइट आर्म और ब्लेक इनका बॉलिंग एस्टाल है दो मैच करके दस रन बनाई है दो विकेट निकाली है हैड टू हैड में कोई रेकॉर्ड नहीं व काफ़ी ज्यादा इन्पोर्टेंट फिलियर्स होने वाले है तो जरूर से जरूर ट्राइक करना फिर यहां पर से आती है गाइस कीम ग्रेट देखते केम ग्रेट तो राइट अंडर बैटर रहने वाले है राइट आर्म फास्ट मेडियम इनका बॉलिंग एस्टाल देखो से और इस स्पीच पर जो आप असानी तरीका से विकेट निकाल करके जाती एक मैच के लिए पांच विकेट निकाली है एक देखते हो तो यहां पर से देखो एक प्लस ग्रैंड लिग में दोनों में चराई कर सकते हो वेच्वाइस में चाहतो क्याप्टन या वाइस कप्ट का भी सेलेक्शन कर सकते हो फिर आते हैं मांसी जोसी राइट हैंडर वेटर रन है राइट आर्म फास्ट मेरियम इनका बॉलिंग एस्टाल है डावलू प्ल का दो मैच के लिए एक विकेट निकाली है एकोनोमी आर्ट का एकोनोमी रहा है हेट वर में कोई नहीं वैनू पर ग्लें एक्वी मेच नहीं थे रिच्ण परोफुमेंस देखते तु एक विकेट जिरो गियर गिफट जिरो च्ँरो घिरो गिफसले आपको दिका देता वहा जी disturb कर केंड़ ही जा सकती हो फिर आते हैं यहां पर से पनुजा कान वें तनुजा कान वेट लेप्ट आर्म और्थो डैक्सिंग का बॉलिंग इस्टाले दो मैच के लिए एक विकेट निकाली है एकोनोमी 6.6 6.83 का एकोनोमी है एकोनोमी काफी अच्छा कासा हेट टू हेड में कोई रिकॉर्ड नहीं वैनुपर एक विकेट एक विकेट ड्रॉप कर सकते हो जील में ट्राय करना होगा तो ट्राय करके जा सकते हो फिर आप पर से कुछ देखो इस प्रकार से बैंच पिलियर राने वहला फिर आप पर से गार्डिनेर आपको दिखा देते हो गई अनाविल सदर लेंड हो गई जो कुछ इस प्रकार से स्टार्टिंग ओबर में बॉलिंग करने की काफी ज़्यादा समभावना है अब देथ ओवर की एगेंस देखते हैं तो यहां पर से देखो गार्डिनेर हो गई तनुजा कानवेर यदि आपको बता देता हो इस्टार्टिंग ओबर और साथ में देथ ओवर में बॉलिंग करेगी तो यहां पर से आपके लिए दो तीन बॉलर काफी ज्यादा इंपोटेंट होने वाली है फिर यहां पर से किन ग्रेथ होगे जो कुछ इस प्रकार से इस्टार्टिंग ओबर और साथ में देतावर में बॉलिंग करने की काफी ज्यादा उमीद है उसके बाद यहां पर से देखते हैं अब पोसीबल 11 किस प्रकार से आता है गाइस बैंगलोर का पोसीबल 11 तो सबसे पहले आप देख सकतो एस मंदना हो गई एसमरीती मंदना ल एस्ट भी लेफ्ट हेंडर बैटिंग एस्टाले सोपिया हो गई राइट हेंडर बैटिंग एस्टाले और साथ में राइट अर्मेडियम यह बॉलिंग करती है दीसा कास्ट हो गई राइट हेंडर बैटर रहने बाले इलेसा पेरी देख सकतो फिर आपको रीचा गोस नज रहती होगी फिर आप देख सेकतो कानी का अहुजा हो गई लेप्ट हेंडर बैटिंग अस्टाल है उसका देखते स्रियंक का पार्टी लोगई राइट अर्म और ब्रेक बॉलिंग अस्टाल है प्रीती वोस हो गई मेगन सट हो गई फिर रेनू का ठाकुर हो गई जो कुछ इ 95 परसेंटेज यहीं पिलियर से रहे जएं कैपटन जो रहेगी हूँ ऐस मंदना रहेगी अब एक एकए पिलियर्स का स्टेट्स देखते हैं आरचीफी होमेंच की तरफ से कौन कैसा करता है सबसे पहले हाती है यहां पर से आस्मीती मंदना तो गाज इस नीती मंदना देख और काफी अच्छा कासा करें रिशन्ट प्रुफिमेंस थाइस रण 25 रण दो रण 87 रण बावन रण स्मॉन लिक एगांस प्लस ग्रैंड लिक एगांस दोनों में च्राइब कर सकते हो बेश्वास में इस प्लियर्स को चातो जी एली के लिए जी एली के लिए खास करके कैप् एक टीम में आपको बता जिता हूँ इस प्लियर्स को कैप्टन बनाऊगा जो आपको कहां पर देखने को मिलेगा टेली ग्राम चैनल पर देखने को मिलेगा स्मॉन लिक प्लस ग्रैंड लिक दोनों में चराई कर सकते हो काफी ज़्यादा इनपोटेंट फिलियर्स होने वा अर्वलन करती है और गास दो मेंच डबलो पील का खेलिये टीस रन बनाई है एक बीकेट निकाली है वे और व्यू पर दो मेंच करके तीस बनाई है जी रो विकेट निकाली है रीसेंट प्रॉप्वियंस सोलर उन जीरो विकेट स्वाराग गैशन लेकिन प्लस स्मॉल लिक से तो जील में आप अपने टीम में इससे ट्राइट कर सकते हो फिर आती है दीसा कास्ट राइट हेंडर बैटर राने वाली है दो मैच खेलिए नौ रन बनाई है और देखो इनका नौ रन बनाई है और एवरेज देखते तो एवरेज काफी ज़्यदा खड़ाब है हेट टू सब्सक्राइट निकालिए है कोई रेकोर नहीं है वैनंव पर दस मैच केलिए वैनंव पर दस मैच दो सब्सक्राइब प्लस 1 4030-2 र्लान फिर से जीर वीडिट एक राधा एक बिकेट पीलेश को जैने च्राइट कर सकते हो स्मुल लिक से सातो ड्रॉप करके जाना तो ड्र पिलियर्स होने वाली है फिर आते है रीचा गोस राइट एंडर बेटर रहने वाली है डवलू पील का दो मैच के लिए तीस रन बनाए है एवरेज 15 करा हेट टू एड में बैनू पर पांच मैच करकर के बैनू पर काफी खड़ाब इनका रेकॉर्ड है गोस का यानि रीचा उसका राइट है रिसेंट प्रफिमेंस देखते है 28 रन दो रन 14 रन फिर यहां पर से 0 रन 47 रन 44 रन तो कहीं नहीं कहीं देखा जाए तो आरसी भी ओमेंस की ट्रफ से कोई फिलियर्स जोगा खास नहीं कर रहा तो इनका जील प्लस अस्माल लिग दूनों में ट्राइक कर सक लेकिन मात रहें यहां पर से 53 रन देखने को मिला विकेट भी दो निकाली है रिसेंट प्रफिमेंस तो जीरो रन 34 रन दो विकेट फिर 31 चार रन 28 रन जील में ट्राइक कर सकते हो एस मौल लिक से ड्रॉप करके जा सकते हो फिर आती है यहां पर से कानी का अहुजा हो गई राइट लैप्ट अंडर बैटिंग एस्टाले राइट आर्म और ब्रेक बॉलिंग करती है दो मैच के लिए 22 रन बनाई है एवरेज है बैन उपर दो मैच के लिए 22 रन बनाई है और एवरेज 11 रा रिसेंट प्रफिमेंस 22 रन जीरो रन एक देखते हैं आपर से सरियंक का पाटि राइट अंडर बैटर राइट आर्म और ब्रेक बॉलिंग अस्टाले एक मैच के लिए 23 रन बनाई है जीरो विकेट निकाली है एट वरेज में कोई रेकोर नहीं वैन उपर एक मैच के लिए 23 रन विकेट जीरो रिसेंट प्रफिमें सकते हो वैसे में अपने जील का टीम आपको तीन टीम जो हुआ तीन नहीं तो दो टीम जो हुआ आपको प्रोवाइट कराता हूं टेली ग्राम चैनल पर उसमें एक टीम में वीसी बनाने के काफी ज़्यदा संभावना है थोड़ा मैं रिक्स लेता हूं तो रिक्सी फिलिय फिर यहां तीन वीगेट निकाली जीरी कर सकते हूं देखो जाएट के लिए काफी ज्यादा इनपोटेंट फिलियर्स होने वाला है यहां पर से प्रिटी बोस तो जीएल में ट्राइक कर सकते हो फिर आती है मेगन सुट तो तो राइट हैंडर बैटिंग इस्टाल है राइ इस बैनू पर यह कोई खास नहीं कर पाती है तो यहां पर से देखो यहाद विक्यर्ट निकाल करके दर देती है तो घ्ला कर सकते हो वैसे भी देखो तो गाइज इसे टराये मतलब ठ्राये करना होगा 0 विकेर निकाले, एकोनोमी भी काफ़ी, मतलब ठीक ठाकी कर सकतो, 82 AD में कोई record नहें, वेन वानों पर गास 5 match कल करके, मात रोदो विकेर निकाले, एडिसन प्रुप मेंस, 0 विकेर, 0 विकेर, 0 विकेरट, 1 विकेर, फिर इधर 5 विकेर निकाले है, जो भी चैन्ज आता जो भी चैन्ज साता आप लोको टेली ग्राम चैनल पर देखने को भी लेगा अब देखते हैं यहाँ पर से मेगन सुट को यहाँ पर से स्टार्टिंग और मिलता है प्रीटी बोस भी काफी जदा इन्पोटेंट फिलियर्स होने वाला तो यहाँ पर से ज्मॉन लिक एगंस प्लस ग्रैन लिक एगंस दोनों में ट्राइ कर सकते हो और सात में अभी तक के जो भाई मेरे टेली ग्राम चै में और वीडियो कर astronomy année कर दिया हूं जहां से आप बड़े असानी तरिका सनुट हो टेली ग्राम चैनल को ज्वाइन कर सेकते हूं लिक वीडियो की डिसेप्शन वॉक्स में और मस में बाकी देखलो मेरा मेरा प्लेटी किस प्रकार से रहने वाले है तो रीचा भौस होगई क यहां पर से कुछ इस परकार से रहने बाला है पिर आपको मेगा सुट नजर आती है जो कुछ इस परकार से रहने बाले है और देखो इसमें क्याप्टन मैंने बनाया हूँ ग्रेट को पर देखने को मिलेगा तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा आप मुझे परमेंट बॉक्स में जरूर से बताना इस परकार से मैंने आपको बोला था कि कौन-कौन सा प्लियर्स इनपोर्टन टेपिक होने में विला किस प्लियर्स को समौन लिकी टीम में ट्राय करना पूरा वारी की से एटुजेर जनकारी आपके साथ से यह आऊँ और इस परकार से आप लोग उससे एक प्लेंग इनवन टीम का सेलेक्शन करते हो तो आपके लिए काफी ज्यादा मिलेंगे फिर एक नए और इस वीडियो के साथ नेक्स्ट टाइम सभी लोग